आज हम बनाएंगे ड्रॉइंग बच्चे वाटर में इंचॉइ कर रहे हैं तो शुरू करते हैं हमें सर्कल लेने हैं सबसे पहले फेस के लिए 5 आपको अब स्टार्ट करेंगे गर्ल का फेस सबसे पहले गो विद इयर देन दे हैर लाइन आई ब्रोस आइस नोस एंड प्रिटी बिग स्माइल विद टीथ अंट तंग इसके बाद इसका देखो हम शेप देंगे में का नेक शोल्डर आम एंड रेस्ट बोड़ी उसकी वाटर के अंदर है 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 पीछे से हैर स्ट्रॉ करेंगे येस और बीच का जो सरकल है वो एरेस कर देंगे सो उसके ओपन हेर्स है बी लिटल केरफूल रेस्ट उसकी बैक बॉड़ी के पास से लीवस बना दो नव सेकंड गर्ल सेम टेक्नीक आइब्रोस आइस नोस और स्माइली यें प्रिटी बिग नेक येस नेक बनाने के बाद शोल्डर्स देन वाटर शोल्डर्स के बीच में से निकाल दो आर्म्स नाओ दो हेर पार्ट इसके भी हेर्स जो है वो ओपन है और इसने भी हेर्स खोल रखे हैं जो लाइक दिस तो दो गरल इस दन जो सेंटर सब कर लाइन ए डाट यू इस अब हम थर्ट बनाएंगे बॉई सेम टेक्नीक एर्स हेर्स आइस नोस और दो फेस येस हेर्स सेंटर लाइन इरेज करनी है नाओ वाटर बनाना है बिलकुल इसके फेस के पास से और पुल दे हैंड येस इसके बाद हमारा नेक्स बॉई सेम टेक्नीक एर्स आइस स्माइली फेस कट एक्स्ट्रा लाइन येस अब ये टायर ट्यूब में इंजॉई कर रहा है येस तो हम इसका हैंड बनाएंगे देन दूसरा हैंड देन देन द बॉड़ी देन द निकर और उसके साथ साथ हम टायर ट्यूब बना देंगे सो टायर ट्यूब बनाने के बाद ये सब देको स्टोंस बन गए फटाफट ग्रास बना दी और दे लास्ट बॉइ ये जंप मार रहा है उपर से सो सिंपल फेस बनाया है इसकी बॉड़ी उपर की तरफ बनेगी देन दे लेग्स आर्म्स इसके नीचे आएंगे विद दे हैंस ये जंप मार रहा है है येस नाव यू आप टू ट्री उपर का पार्ट कवर कर देंगे बुशेस जहां आपको स्पेस मिल रही है उसके बाद स्टोंस और स्टोंस के बीच में से हम दिखाएंगे हिल्स में से वाटर फॉल सो बी लिटल केरफुल वाइल द्रॉइंग दिस पार्ट हिल बना दी म अब हम स्केचिंग करेंगे ब्लाक स्केच्पेन से आपको आऊटलाइनिग करने हैं गपना द ऑ्ने ट्रॉइंग होग आईल पेस्टलज के साथ जाएंगे You can take domes, you can take cameline, आपको जो भी आपके पास हो oil pastels, वो वाले oil pastels के साथ will go So sketching थोड़ा ध्यान से करना, sketching में कई बच्चे या कई लोग spoil कर देते हैं So be little careful, don't go fast, you have to sketch out very carefully And after sketching, you have to erase, जो pencil mark है, वो आपको erase करने है, sketching करने के बाद So that कोई pencil mark नहीं दिखे, otherwise वो जब हम color करेंगे, तो color के बाद pencil mark बहुत अजीब से लगते हैं So be little careful while doing this part So now I am starting with the coloring, मैंने orange color लिया है और orange color की boundary बना दी पहले Hands में, बाजूों में, legs में, अभी face नहीं किया And with the skin color, flesh tint होता है color, उसके साथ आपको orange color को mix करना है, slowly slowly round round तो देखो आपकी mixing किती beautiful लग रही है, ऐसे लग रहा है कि original skin tone है Yes, skin color करने के बाद, same technique we have to follow for the face सबसे पहले orange की outlining देने है, outlining देने के बाद, you have to go with your flesh tint color Be little careful while doing this part, eyes में, face में नहीं जाना चाहिए Be little careful Yes, इसके बाद, you have to take pink color for the cheeks और smiley के साथ साथ, you can go with the cheeks It's just optional, मुझे अच्छे लगते हैं, तो आप भी बना सकते हो, आपका choice होतो Yes, pink color से cheeks कर दिये Now, we have to start with the bushes, bushes में dark green, light green and yellow Three colors we need So, सबसे पहले आपको dark green करना है, then सब में dark green कर दो, then mix it with light green Slowly, slowly, round, round, you have to move Be little careful, light green आपको थोड़ा सा जादा करना है, dark green से But mix करते हैं, and yellow के लिए बहुत थोड़ा सा space चोड़ना है ताकि वो brighter look दे, चीक है So, now lemon yellow, I'll go with lemon yellow Lemon yellow के साथ mixing करेंगे So, now हमारी trees, bushes, complete हो गई है, अब हम बच्चों की dresses complete करते हैं So, बच्चों की dress, it's your choice, again मैं ले रही हूं Red और orange, leaves रहे गई थी, leaves भी कर देती हूं, यहां पर भी थोड़ी सी grass बच्ची है, वो भी कर देती हूं Now the dress part, orange and red, पहले आपको red करना है, then orange के साथ जाना है And second girl में मैंने lines डाल दी, red line, orange line, red line, orange line, red line, orange line अगर आपको यह चोटा-चोटा work नहीं होता, तो आप sketch pen से भी कर सकते हो Boy की nicker में, I'm going with violet and rose pink ऐसे ही जो tire tube है, उसमें भी same कर रही हूं, I'm going with violet and rose pink Nicker में, again the color, जो dress of nicker और यह सब है, यह आप अपनी choice का कर सकते हो Compulsory नहीं है, कि मैंने जो किया वही करना है Yes, इसके बाद, I'm going with the stone, brown and yellow, ochre color So, dark color, पहले brown करना है, then yellow, ochre के साथ, हमें उसे mix कर देना So, stones हो गए, hills में, tree trunk में, same technique Tree trunk में, आप dark brown, stone भी ले सकते हो, dark brown, then brown and then yellow ochre So, you have to mix slowly, slowly, round, round, be little careful, the area is smaller So, you have to be very careful while doing the coloring Yes, यह वाला देखो, पाट हो गया इसके बाद, I'll go with the stone, stone के लिए black and white So, आपको black color लेना है, बहुत होड़ा सा और उसको white के साथ merge कर देना है, तो वो grey color बन जाएगा So, जहाँ पर stones उपर और नीचे हैं, वो पाट आपको complete करना है Complete करने के बाद, we'll start the water For water, we have to take cerulean blue, then light blue and then white So, three colors we need, cerulean blue, light blue and white So, देखो, मैं light light कर रही हूँ, I am not going with my hard hands Soft hands से आपको करना है, और carefully करना है, कि body part में blue color नहीं जाना चाहिए अगर body part में गया, तो आपकी drawing जो है, वो spoil हो जाएगी So, आपको light light color चलाना है, cerulean blue, then you have to move with light blue और फिर थोड़ा थोड़ा white कर देना है इसके बाद you have to take earbud, आपको earbud लेना है और earbud के साथ आपको सारे color को mix कर देना है, in one direction Be little careful, आपको earbud को one direction में move करना है Don't go with your tissue paper, tissue paper क्या है, वो spoil करेगा क्योंकि हमना रहा बहुत छोटा छोटा एरिया है, तो कोशिश करो, you have to move with your earbud, be little careful, hands में, face में, blue color नहीं जाना चाहिए So my this part is almost done You have to move your hand carefully, be little careful Yes, अब हमारा sky area आगया Sky में आपको करना है, rose pink color, light blue color और उसको again you have to merge it up with your earbud आपको earbud से mixing करनी है So देखो हमारा sky भी ready हो गया Yes, दोनों side से भी little careful, go slow and the sky is done Yes, now you can go with the outlining आप black color pencil से outline कर सकते हो सारी drawing को तो जो आपका sketch part है जो डल हो गया है वो beautiful हो जाएगा Yes, now hairs part, hairs part always remember हमें hairs को सबसे last में करना है क्योंकि उसमें black color होता है अगर आप black color पहले कर दोगे तो आपका सब black black हो जाएगा So, be little careful मैं base में कर रही हूँ yellow ochre color और yellow ochre color करने के बाद I am going with the black color So, आपको hairs को पहले ochre color से fill करना है और उसके उपर आपको black color करना है Be little careful Yes, so the black part is almost done now you have to arrange your toothpick आपको toothpick arrange करनी है So, we'll go with the hairline hairline हम toothpick से create करेंगे Yes, so देखो कितने original hairs लग रहे हैं toothpick से आपको lines डालनी है Be little careful Yes, now the last step we have to take earbud But, उससे पहले हलका हलका shade डाल दो blue Persian blue से जहां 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 हमने water बनाया है वहां पे हलकी हलकी shading डाल दो Shadow के लिए Now, the last step you have to take earbud and white paint देखो जहां जहां हमने water बनाया है वहां पे हमें dab technique से ऐसे दिखाना है जैसे देखो water के bubbles उट रहे हैं Be little careful while making this part यह हमने जहरने के पास भी बना दिया So, like this हमारी drawing complete होती है Hopefully you enjoyed the drawing बताना मुझे आपको drawing कैसी लगी और videos के लिए मेरे channel पे बने रहना Share करते रहना, Like करते रहना Bye Bye for today